खुद से जीतने वालों को मेरा सलाम। पहले डबल निमोनिया हुआ, फिर पोलियो और फिर छोटी सी विल्मा का बायां पैर पैरालाइज्ड हो गया। डॉक्टर्स बोले ये लड़की अब चल नहीं पाएगी। ये साहसी लड़की न सिर्फ चली बल्कि ओलंपिक्स में 3 गोल्ड मेडल अपने नाम किए। पैरालिसिस के बावजूद इस लड़की ने 3 गोल्ड मेडल कैसे जीते, आइए देखते हैं। 22 भाई बहनों में 20वीं संतान थी Wilma Rudolf, एक कमजोर सी बच्ची जो जन्म के पहले दिन से ही बीमार रहती। पहले स्कारलेट फीवर से विल्मा के लंग्स कमजोर हो गए, फिर 2 बार डबल निमोनिया हुआ। जैसे तैसे विल्मा जिंदा बच गई। फिर घर वालों ने देखा कि उसका बायां पैर अंदर की तरफ मुड़ने लगा है। जांच कराने पर पता चला कि निमोनिया के साथ साथ विल्मा को पोलियो भी हो गया है। फिर पोलियो पैरालिसिस में बदल गया। डॉक्टर ने भी कह दिया कि अब ये लड़की नहीं चल पाएगी। पर विल्मा की मां ने हार नहीं मानी। हफ्ते में 2 बार 50 मील दूर मेडिकल कॉलेज ले जाती, जहां 4-4 घंटे का ट्रीटमेंट होता। इस ट्रीटमेंट में विल्मा को बहुत दर्द होता क्योंकि डॉक्टर धीरे धीरे पैरों की हड्डी सीधी करने की कोशिश करता। छोटी विल्मा के अंदर कष्ट सहन करने का गुण था, सहन शक्ति। आप सोचो उस 5 साल की बच्ची के अंदर कितनी सहन शक्ति होगी जो हफ्ते में 2 बार 4-4 घंटे के लिए इतना दर्द सहन करती। एक दिन डॉक्टर ने विल्मा के सामने मां से कहा, अब इलाज से कोई फायदा नहीं, पैरों की मांसपेशियां मर रही हैं, ये लड़की अब कभी नहीं चल पाएगी। बाद में विल्मा ने मां से पूछा, क्या मैं सच में नहीं चल पाऊंगी? मां ने कहा, बेटा तुम जरूर चलोगी। विल्मा कहती हैं, मैंने मां की बात पर यकीन कर लिया और चलने की जिद ठान ली। घर आकर विल्मा खुद पैर की मसाज करती रहती। जब विल्मा थक जाती तब बड़े भाई बहन एक एक करके उसकी मसाज करते। इस जिद्दीपन के कारण 6 साल की विल्मा ने एक पैर पर उचकना सीख लिया और मरती हुई मांसपेशियां जिंदा होने लगीं। जब पैर थोड़ा बेहतर हुआ तो डॉक्टर को आश्चर्य हुआ और उन्होंने विल्मा को कुछ एक्सरसाइज सिखाई जो विल्मा दर्द के बावजूद करती रहती। प्रयास कर करके विल्मा ने पैरालाइज्ड पैर को इतना मजबूत कर लिया कि 8 साल की उम्र में वो पैरों में ब्रेस पहनकर चलने लगी। विल्मा की टेढ़ी लचक भरी चाल देखकर बच्चे उसे चढ़ाते और अपने साथ नहीं खिलाते। विल्मा ने माँ से पूछा, माँ ऐसा क्यों है, मैं कब नॉर्मल हो पाऊंगी? माँ ने कहा, ईश्वर ने सबको ताकत दी है, हम मेहनत और लगन से जो चाहे वो पा सकते हैं। विल्मा ने मासूमियत से पूछा, क्या हम कुछ भी बन सकते हैं? माँ ने कहा, हाँ बेटा। ये सुनकर विल्मा बोली, मुझे दुनिया की सबसे तेज धाविका बनना है। फिर विल्मा ने 9 साल की उम्र में ब्रेस उतारकर चलने का प्रयास शुरू कर दिया। विल्मा अपनी किताब में लिखती हैं कि चलने पर बहुत दर्द होता। मैंने सोचा कि मैं इतनी अच्छी तरह से चलने का नाटक करूंगी कि किसी को पता ही नहीं चले कि मैं लंगड़ी हूं।
ये नाटक करते करते विल्मा ने कमजोर मांसपेशियों से तब तक काम कराया जब तक उसका लंगड़ाना पूरी तरह बंद ना हो गया। 12 साल की उम्र में विल्मा ने ब्रेस पूरी तरह छोड़ दिए। उस छोटी सी उम्र में विल्मा ने वो दृढ़ निश्चय, इच्छा शक्ति और सहन शक्ति पाली थी जिससे लोग पूरा जीवन अनजान रहते हैं। इसके बाद विल्मा बास्केटबॉल खेलने लगी, फिर स्टेट बास्केटबॉल टीम में सिलेक्शन हो गया। इसके अलावा विल्मा स्कूल की हर दौड़ में भाग लेती और हर बार हारती, क्योंकि अभी भी उनके पैर कमजोर थे। फिर विल्मा टेनेसी स्टेट यूनिवर्सिटी पहुंची, जहां कोच एड टेम्पल मिले। तब विल्मा ने कोच से कहा, मैं तेज भागना चाहती हूँ। कोच तो विल्मा का हुनर पहले ही भांप गए थे। कोच ने कहा, अगर हर दौड़ में लास्ट आने के बावजूद तुम जीतना चाहती हो तो इस इच्छा शक्ति पर दृढ़ रहो, एक दिन तुम जरूर जीतोगी। कोच ने कहा, तुम्हारे पैर कमजोर हैं, तुम टेक्निक को अपनी ताकत बनाओ। और इसके साथ में कोच ने विल्मा को पैर की मजबूती के लिए कई एक्सरसाइज बताई और बोला, समय लगेगा पर धीरे धीरे तुम्हारे पैर मजबूत होते जाएंगे। विल्मा अभ्यास करने के लिए बहुत कमिटेड थी, घंटों निकल जाते पर विल्मा अभ्यास करती। होते होते विल्मा का सिलेक्शन ओलंपिक्स टीम में हो गया। जब विल्मा ओलंपिक में सिलेक्ट हुई तब वो 16 साल की थी। 1956 में विल्मा ने पहली बार ओलंपिक्स में भाग लिया। अभी विल्मा पूरी तरह तैयार नहीं थी। वे 200 मीटर के शुरुआती राउंड में ही बाहर हो गई। हार के बाद विल्मा ने खुद को होटल के कमरे में बंद कर लिया। मन में एक ही विचार था, मैं फेलियर हूं। मैंने अपने परिवार, कोच और देश की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। मैं फेलियर हूं। थोड़ी देर बाद विल्मा ने तुरंत खुद से कहा, पे the price. तुम्हारे पास 4 साल हैं, 4 साल कड़ी मेहनत करो, खुद को और ताकतवर बनाओ और सफलता की कीमत चुकाओ। फिर विल्मा ने 4 साल कड़ी मेहनत की। बीच में एक्सीडेंट भी हुए। ओलंपिक्स के एक हफ्ते पहले पैर मोच गया, लेकिन विल्मा जीवन भर सहन शक्ति का ही तो उपयोग करती आ रही थी। उनका माइंडसेट दर्द से कहीं आगे निकल चुका था। दर्द के बावजूद विल्मा ने एक ही ओलंपिक्स में न केवल 3 गोल्ड जीते बल्कि 2 विश्व रिकॉर्ड भी तोड़े और वे दुनिया की फास्टेस्ट वुमेन भी बन गई। दोस्तों, यहाँ से सबकॉन्शियस का बेहद ज़रूरी लेसन, कीमत चुकाने को तैयार रहो। विल्मा कहती हैं, मेरा विश्वास करो, बिना संघर्ष के कोई पुरस्कार अच्छा नहीं लगता। संघर्ष करने में मजा है। अगर बिना संघर्ष के आपका एग्जाम निकल भी गया तो आपको संतुष्टि नहीं होगी। मन ही मन लगता रहेगा कि मैं इसके लायक नहीं हूँ। कीमत क्या है जो आपको सफलता के लिए चुकानी है? बॉब प्रॉक्टर कहते हैं कि जब जब नीचे गिरो तब तब दोगुने उत्साह और दृढ़ निश्चय से प्रयास करो।
फेलियर में उत्साह और दृढ़ निश्चय पैदा करना आसान नहीं है। ऐसा करने के लिए मेंटल स्ट्रेंथ लगती है, लेकिन यही है सफलता की कीमत जो आपको हर बार चुकानी होगी। विल्मा ने पहले ओलंपिक्स में हारने के तत्काल बाद पूरे उत्साह से दृढ़ संकल्प लिया। जब आप ऐसा करते हो तब सबकॉन्शियस को स्पष्ट संदेश जाता है कि गोल के अलावा कोई डाउट और फेलियर अस्तित्व नहीं रखता, और जब एक बार ये संदेश पहुंच जाता है तब सबकॉन्शियस गोल को स्वीकार लेता है और गोल सच होकर ही रहता है। दूसरी बात, अपनी कमजोरियों पर यकीन करना बंद करो। अगर छोटी विल्मा ने डॉक्टर की बात पर यकीन कर लिया होता तो शायद कभी चल भी नहीं पाती। अगले 5 सालों में आप वो बन सकते हो जो आप सोच नहीं सकते। कभी भी अपने दिमाग में मत आने दो कि मैं नहीं कर सकता। 5 साल बाद आप खुद सोचकर हंसोगे कि यार ये वो छोटी सी आदत मुझे परेशान कर रही थी। हमेशा याद रखो, आप जितना सोचते हो उससे कहीं ज़्यादा साहसी हो, जितना दिखते हो उससे कहीं ज़्यादा ताकतवर हो, आप जितना जानते हो उससे कहीं ज़्यादा समझदार हो। तीसरी बात, Discipline. अपने शरीर और नर्वस सिस्टम को कमांड देने की और फिर उस कमांड को पालन करने की जो शक्ति है उसे Discipline कहते हैं। अनुशासन आपकी सोच को सच करता है। डेविड गॉगिन्स कहते हैं केवल सोचने का खेल नहीं है। हर दिन पुश करने के लिए, हर दिन दर्द का टाइम शेड्यूल करने के लिए कठोर अनुशासन की जरूरत चाहिए। Wilma Rudolf के अंदर सारे गुण बेकार हो जाते अगर उनके पास Discipline नहीं होता। इसलिए हर दिन कठिन काम करो, हर दिन शेड्यूल बनाओ और हर दिन विजुलाइज करो कि आप जो सोचते हो वो करते हो। धीरे धीरे आप मजबूत हो जाओगे और आपकी ज़िंदगी में Discipline बढ़ जाएगा। दोस्तों, दिन में ऐसा कई बार होता है कि एक पल आता है और हम हार मान लेते हैं। इस पल खुद को कंट्रोल करना सीखो। डेविड गॉगिन्स की नई किताब नेवर फिनिश्ड से 6 Mental Tricks जो आपको इस सेकंड हार मानने से बचा लेंगी। इस वीडियो से आपको प्रैक्टिकल एडवाइस मिलेगी। वीडियो अभी देखिए या बाद के लिए सेव कर लीजिए। आपके समय से कोई वीडियो, कोई ऐप, कोई न्यूज़ कीमती नहीं है। मैं काम के किस्से लाता रहूँगा। हिम्मत, हरकत, होशियारी, hum jeetenge.